हेलो फ्रेंड्स हब ही हम बात करने वाले हैं डॉक्टर एस नामपी नारायं तो एक बार हम जान देते है डॉक्तर इस नाम भी नाराइन क्या है और यह क्यों यूज बेइस के बारे नों जानते हैं कि एस नाम भी डॉक्टर आद्रेशन नाम भी नाराइन यह एक बैज्ञानिक कौन है साइंतिस्ट है ए ऐखो चाल्टेंट हैं कहांगे यह श्रु ए प सब्सक्राइफ कि एक बेढ़ चाहिए कि यह bethp यह उसमें इसन्य की यह मारत्र ऐसे बेढ़ करेंप्यर्ग्ष के जिन्हें अभ गुप्त सूचना किसी अन्य देस्थ का बेचने के जुरब में मैं इन्हें जेल भेजा गया पर किसी बी देश के लिए बहुत बड़ा ब्रुभागिक सबा हुता है जब किसी बैध्यानिक पर डावड किया जाता है बैध्यानी पर संदे ही किया जाता है और यहां तक कूसको थेजना कुछ नहीं रिष्टी और कि वह व्हुमरास घ्राव साट एक depressing में 1994 में इन्हें इसरों के कुछ गुप्त दस्तावेज विदेश को बेंचने के द्रूब में इन्हें जेल विजा गया लेकिन 1998 में CBI रिपोर्ट ने CBI ने इन्हें रिहा कर दिया ठीक है यहीं 1994 में इन्हें भारती दस्तावेज बेजने के जुरूब में जेल वेजा गया और CBI इनकारी में इन्हें निर्दूस पाया गया और इन्हें 1998 में छोड़ दिया गया ठीक अभी यह डाक्टर ऐस नामी नारायन कभी कभी अपने इंट्रव्यूं बताते हैं कि हमें यह नहीं पता चला कि हम पर हम पर इल्जाम क्यों लगाए गया इल्जाम लगे लिए तो ठीक है जेल में भी रहे कापी बरिसानी आप हु वो कहते हैं कि अभी भी हमें इस बात का जवाब नहीं मिल पाया है कि हमें जेल में क्यों भेजा गया क्या कारण था तो अभी यह का नाम नीज में क्यों है अभी इस लिए है कि सुप्रीम कोर्ट ने इन्हें 50 लाख रुपए मौबजा देने की बात कि कितने 50 लाख रुपए इनका कहना है कि 50 लाख रुपए क्या 50 करोड भी उस दर्द को कम नहीं कर सकते जो उस समय हमें हमें उठाना पड़ा या देश के सामने हमें सर्मिनना होना पड़ा है फिर भी सुप्रीम कोर्ट ने कहा है सरकार से कि इन्हें मौबज से के तौर पर 50 लाख रुपए दिया जाए क्यूंकि इन्हों ने जेल से आने के बाद जो इस्रों के चीफ के पदबे मैनेजिंग के पदबे डारेक्टर के पदबे काम नहीं किया उन्होंने कहा कि हम इसका काम लिया क्योंकि उसमें बाचित कम करनी हो दी थी काफी होपलेस थे लिए तो लेकिन ये काम करते रहे हैं अभी दो ती निर पहले इन्हें सुप्रीम कोर्ट ने आदेश दिया सरकार को कि इन्हें 50 लाख रुपए ऐजे मौबजा दिया जाए एक्शली ये जो डॉ क्राइजीनिक इंजन पर भी काम कर रहे थे कि ऐसे डिळिव ये कि इंजन चिंज सब्सक्राटन की शली में ऊम जनुट Ohh वही इंजन रॉकेट के साथ बेजते थे इसमें फ्यूल डाला जाता है वो माइनस टेमप्रेटर में डाला जाता है इस वडी विच्विक्ट तो इस इंजन में थ्रश्ट अधिक होने की काम थ्रश्ट धका अधिक होने कर यह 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 वर्य गया तो कभी कुशन प्रजयनिक इंजन कर यूज होता है और विसेस कर जीयसर यूज होता है कुछ समय तक पहले जीयसर भी है कि इंजन हमारे देश में नहीं थे हम रसिया से इनको इंपोर्ट करते थे और फिर हम अपने जीयसर भी सेटलाइट छोड़ते थे तो यह तो था डॉक्टर एस नापी इंडियान इस पेंसरी सर्च उप्रनाइजेशन क्या है यह इनदियर इस पेंसर्च और्गुनाइजेशन कहां पर है यह यह बेल्गुरु में है डेली तो एक करनाटगा में है बेल्गुरु में है करनाटगा में इसकी स्थाथ में कवी थी 1969 में ठीक है पंडित नहरू और बिक्रम सारा भाई थी इस इसनी बीदिट थी पंडित नहरू के जो मित्त थे वो बिक्रम सारा भाई थे उन्हों ने इस्थाभना के तो कभी कोशील बन सकता है इस्थाभना के समय भारत का प्रधार मुंत्री कौन था है ना that was पंडित पंडित जवाला नहरू इसका जो function है वो क्या है इसका पर इसका अब्जेक्टिव क्या है इसरो का इसरो का स्पेस समंधी जितनी पी टेकनलोजी है तो जितनी पी उपगर्य समंधी है इस्पेस से जुडिवी जूरी चीज़ें है उस सारी की सारी सैटलाइट है या किसी अगधर प्रोजेक्ट बिजना है तो इस तरह के प्रोजेक्ट के लिए इस नुग काम करता है ठीक है तो यह तो बेसिक इस रोग के बारे में और यह ध्यार रखना है डॉक्टर एस नावी नारायन सैंटिस्ट है इस रोग में इस रोग के वैज्ञानिक है सुप्रीम कोर्ट ने अभी कुछ दिन पहले मौबजा के तोर पर पचास लाग रुपे देने का इने एलान किया है और यह ऐस नावी नारायन है तो क्रायोजनिक इंजिन से सम्मंग निते हैं कि अगर डॉक्तर एस नामी नारायन को जेल नहीं जाना पड़ता था या जेल नहीं बेजा जाता तो हो सकता है क्योंगी है कि द्राइव जनी इंजन बहुत पहले बन गया होता तो यह तो था इस स्पेस श्रो और इंडियोर्य इंटिसर्च और अबंगरों में है कब इसकी स्थापनों भी 1969 में किसे ने करवाई है पड़ी जवाला नहरू और विक्रम सारावाही ने और यह इस पेस संबंधी प्रोजेक्ट पे काम करता है तो यह तो थे डॉक्टर एस नाम भी नारायन तो नेक्स टॉपिक में हम नेक्स टॉपिक करते हैं थिंग